Hi friends, welcome to my channel Mamma and baby care. आज के वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रही हूँ जन्म के बाद कुछ बच्चों को Nicu में क्यों रखा जाता है। सबको नहीं रखते, पर कुछ बच्चों को नीड होती है। Nicu मीन्स बच्चों का स्पेशल आईसीयू, उसमें कुछ दिन रखा जाता है, फिर जब बच्चा ठीक होगा तो पेरेंट्स को सौंप दिया जाता है। तो इसका पहला रीज़न वो होता है कि बच्चा जब पैदा होता है तो उसका वेट देखा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। जैसे ही आपका बच्चा पैदा हो जाएगा डॉक्टर उसका वेट करेंगे, तो वेट के बाद वो बताएंगे आपका बच्चा हेल्दी है या नहीं। वेट से ही उसकी हेल्थ का पता चलता है। तो जो बच्चे का वज़न है अगर ढाई किलो से कम होता है तो उसको Nicu में रखा जाता है, और अगर वज़न ढाई किलो से साढ़े तीन किलो के बीच में होता है तो बच्चा आपका एकदम स्वस्थ है। ढाई से साढ़े तीन किलो तक बच्चे का वज़न होना चाहिए, ज़्यादा या कम होने से दिक्कत हो सकती है, तो वज़न बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना चाहिए बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा भी ना बढ़े, बहुत कम भी ना बढ़े। सेकंड रीज़न Nicu में रखने का, बच्चे के लंग्स डेवलप नहीं होते हैं। इसका कारण है कि आपका बच्चा ड्यू डेट से काफ़ी पहले पैदा हो गया, अब उसके लंग्स डेवलप तो हुए नहीं पूरी तरह, तो उसको सांस लेने में दिक्कत होती है, जिसकी वजह से उसको Nicu की ज़रूरत पड़ती है कुछ दिन। फिर जब लंग्स डेवलप हो जाते हैं फिर बच्चा ठीक होने के बाद आपको दिया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपका बच्चा जो है अंदर उसको सारे पोषण मिले, उसका वेट सही से हो, वो आपको अल्ट्रासाउंड में पता चलेगा। जब भी आप अल्ट्रासाउंड कराते हो उसमें बेबी का वेट लिखा होता है, तो उस पर ध्यान ज़रूर दें, बच्चे का वज़न सही से बढ़ना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले माँ को ध्यान देना पड़ेगा हेल्दी डाइट में। आपको अपनी डाइट हेल्दी लेनी है, टाइम टू टाइम खाना खाना है, प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स लेने हैं, कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए जिससे कि बच्चे की ग्रोथ अच्छी हो। तो एक रीज़न ये भी होता है कि माँ की हेल्थ कई बार अच्छी नहीं होती, जैसे उनको बीपी शुगर वगैरह हो जाता है प्रेगनेंसी में, उस वजह से भी बच्चे का वज़न नहीं बढ़ता है। तो बेटर है कि आप शुरू से वॉक करें, हेल्थ का प्रॉपर ध्यान रखें, पानी पिएं और ऐसी डाइट लें जिससे कि बच्चे का जो पोषण है अच्छे से हो जाए। तो इन बातों का ध्यान रखेंगे तो बच्चे को Nicu की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बच्चा एकदम स्वस्थ पैदा होगा। तो इसमें मैंने आपको बता दिया बच्चे को Nicu में रखने की नीड कब पड़ती है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें and subscribe my channel. Thank you so much guys.